वेलकम स्टूडेंस स्वागता आप सभी का आपके अपनी यूटूब चैनल स्टेडी स्किल सक्सेस पर तो फ्रेट्स आज की इस वीडियो में हम एक बैड न्यूज के बारे में बात करने वाले हैं बैड न्यूज क्या है उसके बारे में जानने के लिए आपको वीडियो को देखना होगा तो वीडियो को अंतक जरूर देखिएगा और अभी तक अगर आपने हमारे यूटूब चैनल स्टेडी स्किल सक्सेस को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्रेंट्स चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को जरूर प्रेस कर ले ताकि आपको नीट से समं आप कर रात ही अपलोड की है तो उस वीडियो के लिए आप चैनल की प्लेइलिस्ट में जाके आपको मेडिकल स्कॉलर्शिप से रिटेड एक प्लेइलिस्ट मिलेगी वहां पर उन वीडियो जो चारों वीडियो से उनको देख सकते हैं तो वह अच्छी स्कॉलर्शिप है मेडिकल की शेतर में एक अच्छी स्कॉलर्शिप उसके जरीए पा सकती है तो वह वीडियो से अगर आपने नहीं देखी है तो एक बार उस वीडियो को जरूर देखे ठीक है बात कर लेते हैं आज की इस न्यूज़ पर तो फ्रेंस आप सभी को पता है कि मेडिकल की जो एक सीट वह बॉस्ट इंपोर्टेंट है क्यूंकि आप जितने भी स्टूडेंट यह लेकिन आपको सिर्फ चाहिए एक सीट ऐसे में अगर मेडिकल की सीट्स में कुछ कमी होती है तो नुक्सान आपको ही अप में से किनी स्टूडेंस को भूचतना पड़ेगा तो यह बैड न कोलेज में MBBS की 50 सीटों की मानिता पर खत्रा मंडराने लगा है सर्जरी रेडियो डाइगनोसिस तवच्चा रोग एनटोमी फीजियोलोजी बायोकमेश्टी समेट कई विवागों को मिलाकर लगबक 40 फिस्दी फेकल्टी के पद खाली हो गए हैं और अगले मार्च के पर्थ मेले साल ही MBBS की सीटे सो से बढ़कर डेर सो की गई थी मेडिकल कामसील ओफ इंडिया यानि की MCA ने फेकल्टी के पदों की स्तीति को देखते हुए बिना निरिक्षिन किये ही 50 सीटों को बढ़ा दिया था उमीद थी कि आगामी वर्षों में फेकल्टी की हंक्या में इजा कर रहे हैं सबसे बुरी स्थिति राय रेडियो डाइगनोसिस किन और फीजियोलोजी विवाग की है और चिकीसा शिक्षकों की काफी तदाद में कमी देखकर स्वास्ते मत्राले MCA निरेक्षिन के लिए निर्दर्शित कर सकता है ऐसे में पिछले साल बड़ी 50 सीटों की मन करने दा समाब्त भी की जा सकती है सरजर्भाग में प्रफेशर के दो चारोगता के चारोगता के मुझजित है मुझुद्धा समय में एक एसोशेट दो असेस्टन प्रोफेसर के पद खाली है तवच्छा रोग विवाग के यह हम पद रिखते हैं इससे अपने कोई को मतलब नहीं है अपने सिर्फ मतलब है से लिटर्बर तो फ्रेंड्स आपकी मेडिकल की सीट को खतरा हो सकता है पचास सीट को कोई सा कॉलिज है तो यह कोलेघे उसका नाम है मारानी लक्षमी भाई medical college पचास सीटो को देखिया आपका खत्रा क्यूं है क्योंकि पिछले जो पीछे इसकी medical colleges की सीटे थी वो सो थी और इनको सो से बढ़ा कर डेट सो किया गया था लेकिन MCI का एक रूल है कि जब भी सीटो को बढ़ाया जाता है तो उसकी faculty को चेक किया जाता है लेकिन इस medical college की faculty को बीना चेक किये ही इसमें 50 सीटे बढ़ा दी और वो 50 सीटे आपके इस 2019 के session में include भी कर ली गई लेकिन अब क्या है कि इसकी faculty में दिन बे दिन कमी हो रही है और MCI ने रिपोर्ट माँगी है इसकी faculty की next week तो जैसे ही next week कि ये अपनी faculties क report देगा तो MC अपना narration करेगा narration करने पर faculties की कमी को देखते हुए इसकी 50 सीटे जो है वो वापस ली जा सकती है अभी ली जा सकती है लेगी नहीं है अगर ये 50 सीटे कम होती है तो इससे आपको काफी ज़्यादा नुकसान हो सकता है तो ये थोड़ी bad news थी उमीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा तो फ्रेंटस अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजेगा और जब्सक्राइबstem